दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि हर सुबह रोज भीगे हुए चने खाने से आपके स्वास्थ्य को कौन-कौन से फायदे मिलते हैं। इसके अलावा हम जानेंगे कि इसे खाने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक पूरा अवश्य देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। अगर बात की जाए DESI CHANA की, तो यह बादाम और काजू जैसे महँगे ड्राई फ्रूट्स की तुलना में काफी सस्ता होता है और फायदे में उनके बिल्कुल बराबर होता है। आप शायद यह बात नहीं जानते होंगे, लेकिन इसमें प्रोटीन्स, विटामिन्स और फाइबर्स बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। ऐसे में अगर आप मुट्ठी भर चने लेकर रात में किसी मिट्टी या चीनी मिट्टी के बर्तन में पानी डालकर और उन चनों को इनमें भिगोकर रख दें और सुबह आप इन भीगे हुए चनों का सेवन कर सकते हैं। आप इन चनों को अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएँ और अगर आप चाहें तो जिस पानी में आपने इन चनों को भिगोया था आप उस पानी को भी पी सकते हैं, क्योंकि वह भी काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि ऐसा करने से आपके स्वास्थ्य को क्या-क्या फायदे मिलते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। तो दोस्तों, चने खाने का सबसे पहला फायदा होता है कि भीगे हुए चने से हमें ताकत और ऊर्जा मिलती है। आपको बता दें कि ऐसा करने से शरीर को ताकत और ऊर्जा प्राप्त होती है और यह हमारे शरीर को ताकत देने का बहुत ही बढ़िया स्रोत है। अगर आपका शरीर कमजोर है तो इसका नियमित रूप से सेवन अवश्य करें। कुछ ही दिनों में आपको अपने शरीर में चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेंगे। इसका दूसरा फायदा है दोस्तों कि यह कब्ज से छुटकारा देता है, क्योंकि शरीर की ज्यादातर समस्याएँ कब्ज की वजह से होती हैं, इसलिए कब्ज को खत्म करना बहुत ही जरूरी होता है। ऐसे में अगर किसी को भी कब्ज की समस्या है और उसका डाइजेस्टिव सिस्टम सही से काम नहीं करता तो उसे भीगे हुए चने का सेवन करना ही चाहिए, क्योंकि चनों में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है और इसको रोजाना खाने से यह शरीर का डाइजेस्टिव सिस्टम को सही रखता है और कब्ज की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। इसका अगला फायदा है दोस्तों कि यह स्पर्म काउंट को बढ़ाता है। जी हाँ दोस्तों, रोजाना भीगे हुए चने को अगर आप शक्कर मिलाकर खाते हैं तो इससे स्पर्म काउंट बढ़ता है और साथ ही साथ यह फर्टिलिटी को भी बढ़ाता है। तो ऐसे में अगर आप अपने स्पर्म काउंट और अपनी फर्टिलिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो रोजाना एक मुट्ठी भीगे हुए चने अवश्य खाएँ। इसका अगला फायदा है कि यह पेशाब संबंधित समस्याओं में बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। तो अगर आपको पेशाब से संबंधित कोई भी समस्या है तो भीगे हुए चने का सेवन करने से आपको आराम मिलता है। इसके अलावा यह बवासीर की समस्या में भी काफी फायदेमंद होता है। अगर किसी को बवासीर की समस्या है तो भीगे हुए चने का सेवन उसे करना चाहिए। इसके अलावा जो लोग स्वस्थ त्वचा पाना चाहते हैं तो उसके लिए भी चनों का सेवन रोजाना करना चाहिए। और अगर किसी की त्वचा पर खुजली की समस्या है या त्वचा से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है तो भीगे हुए चने खाना उसके लिए बहुत ही फायदेमंद रहता है, क्योंकि यह त्वचा से संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करता है। और साथ ही वह लोग जो अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं उसके लिए चना किसी वरदान से कम नहीं है।
आपको बता दें कि जिन लोगों का वजन कम है या जो दुबले पतले हैं या जिनके शरीर में मांस की कमी है तो उन्हें भी रोजाना एक मुट्ठी भीगे हुए चनों का सेवन रोजाना करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से स्वास्थ्य में सुधार होता है और मांस बढ़ने लगता है और साथ ही वजन भी बढ़ने लगता है और ऐसे में शरीर का दुबला पतलापन दूर हो जाता है और शरीर हृष्ट पुष्ट हो जाता है। तो देखा दोस्तों आपने कि भीगे हुए चनों का सेवन करने से आपको कितने ज्यादा फायदे मिल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करेंगे ताकि वह भी इस जानकारी का पूरा पूरा फायदा उठा सकें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।